यशो मती मैया के नंदे लाला है बाईया डोरी जोली असमे कान हारे आजरी अरे तुझे से है पूरन दुनिया मोरी लला लो मेरा मैया मैं तोरी आजरी अरे रूरूरूरू कि प्रभूशेंट कुछ कीजिये अन्यता पूरा वन ही जल जायेगा मेरी सहायता कीजिए प्रभू आज कोई नहीं रोक सकता मुझे आज इस बन का एक एक दिन का जला डालूँगा मुझे बुर्गर दावा नल मैं तुम्हें ऐसा खड़ने की आज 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 आजा मैया की नीन्ने व्यवदान पहुच रहा है मुझे शिक्रता करनी होगी कुछ ही समय पहले बुच्ते हुए चिंगारी से घबरा गया था अब इत्ते विसाल दावानन को निगल गया फिर से गरबढ़ करती का नाने समझाया था को लीला मत करना तुमारे समस्या और बढ़ जाएगी अब क्या करू दाओ जब जब मैं इसे अपने लल्ला के रूप में देखने का प्रयास करती हूँ मुझे प्रभू दिखते हैं कैसे कैसे समझाओ अपने आपको मैया मुझे पतो आपने का था रगनी के साथ मत्ती खेलना पर अगभी फैल रही थी मुझे कचुगा कचुटो करना ही था मैया क्यों प्रभू क्यों चीन रहे हो एक मैया से उसके मंता मैं आपकी भागतावास से हूँ पर उसके साथ साथ आपकी मैया भी बने रहना चाहती हूँ आपको एक मैया बनकर दुलारना चाहते हूँ फटकारना चाहते हूँ डाटना चाहते हूँ तो फिर डाटो ना मैया पटकार लगाओ मुझे डंड दो कैसे काना तुझे देखते ही मुझे अपने भगवान दिखाई देने लगते हैं मेरे मन में तेरे प्रतिय भक्ती के भाव जाग रहे हैं मैया पैसा मत्ती करो ना देखो मैं वही काना हूँ जिसे आप लोरी सुना के सुलाती थी वही काना हूँ जिसे अपना हतों से माकन खिलाती थी मैं वही काना हूँ मैया जो भूल करता था तो आपकी दंड भी खाता था और आप जड़न भी बादा था मैया एक बार मेरी ओड़ी को तुसे ही अब वो ही काना हूँ चाप की पूच बनके पूरे विंदावन में गूंटा था तेसे चड़ना बोलना सब सिखाया आपने पहले मेरा सत्य जाने भी न आप मुझे अपने रल्ला की तरह विभार करती थी अब मेरा सत्य जानने के बाद भी अपने रल्ला की तरह ही मुझे अपना ना होगो क्यूंकि मैं तो वही हूँ आपका काना इत्ता प्यार करतो है तुम उझसे जब मैं तेरे भीतर भगवान का रूम देखती हूँ, तो मैं भेवीत हो जाती हूँ का नहाँ जे सोचके कि तू, तू मुझे छोड़के तू ना चला जाएगा कई गया भी तो सदेव आपकी हेदे में ही रहूंगा वही तो है मेरा असली निवास माता ओ माता तू ही सारे जग के है विधाता प्रेम है तेरा ऐसा निराला विवश हो कर आए जग पाला यशो मती मैया के नंद लाला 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 यशो मती मैं यशो मती वीव दो टी जाए आए यशो मती स्वार्स लाला लल्ला, विगरता कर, घर पहुँचकर जाड़ बुहारी भी करनी है का होगो, ये सब हैर क्यों गए? कली थो हम इस छेत्र के सुन्दर्था की प्रसंसा कर रहे थे ना, और आज कछो बचो है तो बस, चिंगारिया, भास्म का ढेर और विनास का द्रिस्ष्य चिंदा क्यों करती हो भावी? जिसने इस वन को हम सब को जनने से पचायो है वहीं इसे फिर से हरा भरा कर देगो नंदराज, इस समय घर जाना सुरक्षित होगो पुरो मर्क जल गयो है इन सुलक्ती चिंगरियों का ताप किसी बाला की अवरिदी के पाउं में लगगो तो चंटा के कोई बात नहीं है बाबा हम सब मेर्शिक गर के आश्रूम में जा सकते हैं मा सारी ववास्ता हो जाएगी हो यह सद एक दूर भी नहीं है मुझे लगतो है के हम सब को इसी गर्क के आश्रम जानो चाहिए वहाँ चल कर कुछ समय उनकी सेवा करेंगे और जैसे ही अगनी सांथ हो जाएगी और वेंदावन जाने को मार्क सुरक्सित हो जाएगो हम सब वापस लौट चलेंगे अच्छा है ओई माची घर्क जिन्होंने मेरा नापकरन करा था कर दो जाएगो कर दो कर दो कर दो कर दो दो कर दो आज से तुम्हें सारा संसार जिस नाम से पहजानेगा वो नाम है कृष्ण रिष्ण वो नाम है कृष्ण वो नाम है कृष्ण प्राणाम्र शेवर अरे सिवर, आपका स्वास ठीक तो है ना? महारी शी को संबालो का ना, ये तो इस श्राक्ष्टाम मैं आप कर देंगे तुम्हें और तब छोटी बाको, तुम्हारे भगवान उने की समनेते स्रसा आजाएगी भगतों को भगवान के दर्शन मिलते हैं, मुझे तो साक्षात भगवान ही मिल गए इस समय मा भगवान नहीं, बस आपका सिश्ची और शिवर स्मरण रखिया हैं, भगवान अपने भक्त के खर नहीं आएं, आज एक तूत्र अपनी मैया के साथ एक महरशी के आश्रम आया हैं देखो तू इसे, ऐसे रिदे से लग रहो है, जैसे कित्ते अच्छे से जानता हूं जानता हूं मैया, बाबा ने कित्ती बार पतायों इनके बारे में, कि कैसे मेरा नाम करण करा था, इसलिए तो इतने विशेस हैं मेरे लिए अच्छा ही है कि ये सोदाजे भूल रही है, कि इसका लल्ला, स्वायम स्री नारायन दवतार है आप सभी का यहां आना बहुत ही प्रसनता की बात है आप आए हैं अपनी इच्छा से, फरन्तु मेरी इच्छा के बिना जा नहीं पाएंगे आपके साथ समय बताने हैं मेर्शी इच्छी इच्छी रहा से जाएंगे भी ना लगता है काना के मस्तिस में कोई योजना है कोई फिर से कोई लीला तो नहीं करने वाला है कोई योज स्वार्ण से काने हैं यह फिर दो और अप हमया से की इच्छा कानि तूड़दावन 3 3 क्या बात देगाना, अपने दाओ कर नहीं बताओगी, कौन सी बात दाओ, जाक चुरू क्यों तुम, कोई विसेश जोजना बना रहो क्या, मैं को युशेश होचना कभी नहीं बतानता दाओ, चुभूना होते है, वो अपने आप हो जाता है, पैसे दाओ, योजना बनाओ भी आचको चुशेश को दीना है, अचको चुशेश को दीना है, तो मेरा चनम देडिस के लेवेशे जाफसर नहीं, यह फिरिसे समर नहीं, क्यादि मेरा चनम देडिना, ओहो काना, कितनी दूर फिक दी, अब जाके लेखे आनी पड़ीगी, बल्रा, वहाँ खड़े क्या आओ, आओ घिल्ली लेके आते हैं, अब मेरी बारी है, ने, अब मैं खेलूंगो, क्या हो, अदाओ क्या देख रहे हो, ऐसा लगा, कि जैस्सो कोई था या, वहाँ अदाओ कोई ना कोई दे जीव जन्तु हो गाई, छोड़ो ना, अब आपी बारी, मार गिल्ली बर लगागे, हाँ हाँ, मल राम को खेलने दो, अभी अभी आया न, कर दो तो कि याँ न, अवहाँ और भाँ म को खेलने, न, चलतो कि झाँ है। यही हत्या की थी ना उसने मेरे भाई बकासुर की और वो सारे बालक बड़े चाव से देख रहे थे प्रशन सा कर रहे थे उस मायावी की मेरी बहन पूतना के हाथों से तो बच गए किन्तु अब मेरे क्रोध से मेरे भीतर दहकती प्रदिशोद की अगनी से अब ना तो वो बालक बचेंगे और ना ही वो विश्रु आवतार और भूलना मत महाराज ने क्या कहा था सीधे सीधे उस मायावी के सामना नहीं करना है तुम्हें वो बालक बहुत चतुर है पर है तो एक बालक ही और एक नन्ना सा बालक क्या हानी पहुँचाएगा मुझ जैसे महाविशाल बहाँ शक्तिशाली अगासुर को पता नहीं तेरी मैया क्या क्या सोच रही होगी दिवा के समय एक दुसरे को वजन दिया था कभी भी एक दुसरे से कछो ना चुपाएंगे और मैंने कितने वर सो तक तेरे दिव्य होने की बात उससर चुपाई तुम नहीं तो कही थी कि मैं तुम्हारा सत्य तुम्हारी मैया को ना बताओंगे पिर तुमने स्वया महीं उन्हें अपने सत्य के बारे में क्यों बतायो कल लाएंगे झाल झाल